Dear students, welcome back. आज हम जो लेसन प्लान बनाने जा रहे हैं वो है टीचिंग ऑफ साइंस का। आपने टीचिंग ऑफ साइंस में अपना लेसन प्लान कैसे रेडी करना है उसके बारे में मैं बताऊंगी आपको। इसके लिए पहले आप अपना roll number, subject, time, class, जो टॉपिक है उसको आपने नोट करना है। फिर जनरल एड जो आपको चाहिए, जैसे कि classroom, black board, duster and chalk, आप इसमें बुक भी लिख सकते हो। स्पेसिफिक एड, आपके पास कोई मॉडल, चार्ट, कोई रियल ऑब्जेक्ट्स भी हो सकती हैं। जनरल ऑब्जेक्टिव्स के आपने इस लेसन को जो प्रिपेयर किया है तो उसके लिए आपने कौन से ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखा है। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव जो आपके टॉपिक के हिसाब से होगा, जैसे कि जो आज हमारा टॉपिक है वो है Human Digestive System। इसके बाद आपने बच्चों की जो प्रीवियस नॉलेज है उसको टेस्ट करना है। टेस्ट करने के लिए आप चार से पाँच जो क्वेश्चन है उनको पुट करेंगे। क्वेश्चन पुट करने के बाद आपने टॉपिक को अनाउंस करना है, जो टॉपिक आप करवाने जा रहे हो। नेक्स्ट पेज पे आपने एक पेज पर दो कॉलम और साथ वाले पेज पे आपने दो कॉलम बना लेने हैं। देखिए, पहले कॉलम में आपने सब्जेक्ट मैटर लिखना है। सब्जेक्ट मैटर में पहले इंट्रोडक्शन आएगी कि आप जो टॉपिक करवाने जा रहे हैं उसके बारे में आप सिंपल जो नॉलेज है बच्चों को वो बतानी है। Then pupil teacher activity, आप जो अपने लेसन प्लान को कैसे पढ़ा रहे हो, कहाँ आपने कोई टीचिंग एड यूज़ करनी है, कहाँ आप ब्लैक बोर्ड पे लिखोगे, वो सारी बातें आपने यहाँ पे लिखनी है। जब आप पढ़ा रहे हो तो प्यूपल टीचर्स क्या कर, प्यूपल्स क्या कर रहे हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, उस बात को आपने यहाँ पे लिखना है। फिर जो आपके पास टीचिंग एड है, ब्लैक बोर्ड है, वो आपने यहाँ पे टीचिंग एड पेस्ट करनी है। जैसे कि जो हमारा आज का टॉपिक है उसके हिसाब से हमारे पास जो फोटो है वो हमने यहाँ पे पेस्ट की है, साथ में ही ब्लैक बोर्ड का वर्क भी आएगा। इंट्रोडक्शन के बाद आप धीरे-धीरे जो भी अपना टॉपिक है उसको आप नोट डाउन करना शुरू करोगे और उसके हिसाब से आप जो अपना नेक्स्ट जो लेसन प्लान है वो आगे आगे इसको ऐसे कंप्लीट करते जाओगे। देखिए यहाँ पे ब्लैक बोर्ड भी लगाया गया है। जो इम्पोर्टेंट बातें हैं लेसन की उनको ब्लैक बोर्ड पे नोट किया गया है। जो बच्चे हैं वो अपना काम अपनी नोटबुक्स पे नोट करेंगे। इसके बाद है parts of the Human Digestive System। फिर अकेले अकेले पार्ट को हम एक्सप्लेन करेंगे।
जब आप नए पेज पे स्टार्ट करोगे तब भी आपने कॉलम वैसे ही बनाने हैं जैसे कि लास्ट पेज पे मैंने बताया। अब देखिए जो हम पार्ट्स की बात कर रहे हैं, पहले माउथ के बारे में लिखा गया है, फिर आपने उसको कैसे एक्सप्लेन करना है, आपके पास क्या है दिखाने के लिए, या आपके पास कोई एग्जाम्पल है एक्सप्लेन करते हुए तो आप वो बताएंगे बच्चों को। देखिए टीचिंग एड फोर्थ कॉलम में पिक इसकी पेस्ट की गई है। माउथ के बाद टीथ के बारे में बात करेंगे हम, टीथ का क्या काम है उसके बारे में हम डिटेल में लिखेंगे। तो अगर ये हमारे पास मॉडल है या कोई चार्ट है हम उसके हिसाब से यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद हैं सलेवरी ग्लैंड्स। हम बच्चों से कोई क्वेश्चन भी पुट कर सकते हैं जो इजी हो और जो बच्चों को समझ में आता हो। ऐसे नहीं कि हम कोई ऐसा क्वेश्चन पुट कर लें जो बच्चों को बिल्कुल भी पता ना हो। बच्चे आंसर देंगे। और देखिए जी हमारे पास माउथ एंड टीथ की कितनी अच्छी पिक्चर यहाँ पे लगाई गई है और इसको हम ऐसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। Human Digestive System के जो अगले पार्ट्स हैं देखिए उनको सब्जेक्ट मैटर में लिखा गया है। सब्जेक्ट मैटर और जो आपके पास टीचिंग एड है उसके हिसाब से आपकी एक्टिविटी होंगी, बच्चे भी उसके हिसाब से ही करेंगे। देखिए ब्लैक बोर्ड पे डिटेल में लिखा गया है, जिस भी पार्ट की आप बात कर रहे हो उनमें से इम्पॉर्टेंट बातें ब्लैक बोर्ड पे भी लिखनी है। जब आपका हाफ चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो आपने सेक्शनल रिकैप्चुलेशन करनी है। जो टॉपिक आप करवा चुके हो आधा, उसमें से आपने क्वेश्चन पुट करने हैं बच्चों को, बट इनके जो आंसर हैं वो आपने नोट डाउन नहीं करने। आगे सब्जेक्ट मैटर में देखिए स्टोमक के बारे में बताया गया है। यहाँ पे जो टीचिंग एड है वो इसके हिसाब से लगाई गई है।
Then small intestine के बारे में बात की गई है। टीचर मॉडल पे दिखाएगा इसको और बच्चे ध्यान से मॉडल से देखकर अंडरस्टैंड करेंगे अपने टॉपिक को। साथ साथ स्टोमक और जो स्मॉल इंटेस्टाइन की हम बात कर रहे हैं उनके बारे में ब्लैक बोर्ड पे लिखा गया है। देन लार्ज इंटेस्टाइन, फिर रेक्टम के बारे में लिखोगे आप। ये क्वेश्चन पूछा गया है। आप इसमें जो कोई बच्चों की एक्टिविटी है वो भी रख सकते हो ताकि जो आपकी क्लास में बच्चे हैं वो एक्टिव हो जाएं। फिर pencils, digestive process, ingestion, mixing and movement, जो भी टॉपिक है आपका उसके हिसाब से आप अपने जो तीनों कॉलम हैं वो कंप्लीट करते जाओगे। ध्यान रहे जो ब्लैक बोर्ड पे आपने नोट डाउन करना है वो सिर्फ इम्पॉर्टेंट बातें ही होनी चाहिए। लेसन प्लान थोड़ा बड़ा है इसलिए आप इसको जो फाइनल लेसन प्लान होता है डिस्कशन या जो आपने फाइनल प्रैक्टिकल देने के लिए बनाना है तो आप इसको बड़े अच्छे से यूज़ कर सकते हो, इस टॉपिक को ले सकते हो। जो भी अपना टॉपिक है उसके हिसाब से ही आपने जो पिक्स हैं वो पेस्ट करने हैं। आप ड्रॉ भी कर सकते हो अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है। जब आपका लेसन प्लान है वो जो कंप्लीट हो जाएगा तब आपने फाइनल रिकैप्चुलेशन करनी है। इसमें से आप पांच क्वेश्चन पूछ सकते हो, इनके भी जो आंसर हैं आपने नोट डाउन नहीं करने हैं। इसके बाद होमवर्क, आप अपने हिसाब से होमवर्क बच्चों को दे सकते हो। वैसे मैं सजेस्ट हमेशा करती हूँ कि आपने बच्चों को जो होमवर्क देना है वो क्रिएटिव होना चाहिए। डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। Thank you.